Hello everyone, welcome to Kalyug Pathshala. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की एक और वीडियो। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारी ये सीरीज चल रही है YOUTH COMPETITION से। I hope आपको ये सीरीज़ अच्छी लग रही होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि पोथी चित्रों का निर्माण किन राजवंश ने कराया है? थी चित्र थे, इनका निर्माण किस राजवंश के द्वारा करवाया गया? पाल राजवंश के द्वारा, गुप्त राजवंश के द्वारा, जैनों के द्वारा या फिर हिंदुओं के द्वारा? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा पोथी चित्रों का निर्माण कराया गया है पाल राजवंश के द्वारा। चलिए आप जानेंगे इसके बारे में थोड़ा सा। तो पाल शैली के जो संस्थापक हैं वो कौन है? धर्मपाल हैं। आपको ये याद रखना है कि जो पाल शैली के संस्थापक हैं वो कौन है? धर्मपाल हैं। और पाल शैली के जो चित्रित ग्रंथ हैं, अब बात करते हैं जो पाल शैली है उसके जो चित्रित ग्रंथ हैं उनके बारे में। ये चीज़ें आपको याद रखनी है कि पाल शैली के चित्रित ग्रंथ कौन-कौन से हैं। तो स्टार्ट याद रखना है आपको पंचशिखा, कौन सा? पंचशिखा जो है वो पाल शैली का चित्रित ग्रंथ है। करण देव गुहा, साधन माला, गंधव्यूह, महायान बौद्ध पोथियां जो भी रही हैं वो, और प्रज्ञा पारमिता, ये सारे पाल शैली के चित्रित ग्रंथ हैं। और पाल शैली के संस्थापक कौन है? धर्मपाल है। और पोथी चित्रों का निर्माण किस राजवंश से कराया था? तो पाल राजवंश जो थे इन्होंने इसका निर्माण करवाया था। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। तो पोथी, पोथी चित्रों का जो प्रारंभ है वो किस शैली से हुआ है? पाल शैली से, जैन शैली से, मुगल शैली से या फिर कांगड़ा शैली से? तो पोथी चित्रों का जो प्रारंभ है वो हुआ है पाल शैली से। किससे? पाल शैली से। चलिए अगर बात करें इसके बारे में तो बंगाल के ये पाल शासक कहाँ थे? तो आपको याद रखना है ये बंगाल के थे। तो बंगाल के पाल शासकों के द्वारा संरक्षित थी जो ये पोथी चित्र है, यानी ये जो पाल शैली है ये बंगाल के जो पाल शासक थे इनके द्वारा संरक्षित थी और ये संरक्षित कला शैली है। इसको क्या कहा जाता है? पाल शैली कहा जाता है। तो आपको याद रखना है जो पाल शासक थे ये कहाँ के थे? ये बंगाल के थे और इनके द्वारा पाल शैली को संरक्षित किया गया था। अब अगर नेक्स्ट यहाँ पर एक और क्वेश्चन जो बनेगा वो पूछा जाता है कि पाल शैली जो है वह किस धर्म से संबंधित है? तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, जो पाल शैली है वो बौद्ध धर्म से संबंधित है। किससे? बौद्ध धर्म से संबंधित है। और इसका जो समय है वो इम्पोर्टेंट हो जाता है। समय 9वीं शताब्दी से लेकर 12वीं शताब्दी तक माना जाता है। कितना? 9वीं शताब्दी से लेकर 12वीं शताब्दी तक। शैली में ही सबसे पहले पोथियों का चित्रांकन ताड़पत्रों पर प्रारंभ हुआ था। तो पाल शैली जो है इसी शैली में ही सबसे पहले क्या हुआ था? पोथियों का जो चित्रांकन है वो ताड़पत्रों पर प्रारंभ हुआ था। तो पोथियों का चित्रांकन ताड़पत्रों पर कब प्रारंभ हुआ? जब पाल इसी शैली में हुआ था, पाल शैली में। ठीक है, अब यहाँ पर बात कर लेते हैं पाल शैली के प्रमुख कलाकारों की। तो पाल शैली के जो प्रमुख कलाकार हैं वो कौन-कौन है?
धीमान और बीतपाल। ठीक है, धीमान और बीतपाल जो हैं वो पाल शैली के प्रमुख कलाकार हैं। इस शैली में चित्रित प्रमुख पोथियों की अगर बात करें, यानी पाल शैली में जो चित्रित प्रमुख पोथियां हैं वो कौन कौन सी हैं, तो प्रज्ञा पारमिता हो गई, कौन सी? प्रज्ञा पारमिता, साधनमाला, पंचशिखा, ये सारी जो हैं पाल शैली में चित्रित पोथियां हैं। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। तो यहाँ पर देखा आपने कई सारे आपके क्वेश्चंस बन जाते हैं यहाँ से। तो यहाँ पर अगर बात करें तो सबसे पहला जो क्वेश्चन यहाँ पर बना कि पाल शासक कहाँ के थे? बंगाल के थे, ये आपको याद रखना है। इनके इन्होंने किस पाल शासकों ने किस शैली को संरक्षण दिया? तो पाल शैली को। ये किस धर्म से संबंधित है? बौद्ध धर्म से संबंधित है। ये कब इसका सम, इसका समय माना जाता है पाल शैली का? नौवीं शताब्दी से लेकर बारहवीं शताब्दी तक। सबसे पहले पोथियों का चित्रांकन ताड़पत्रों पर कब प्रारंभ होता है? पाल शैली में। पाल शैली के प्रमुख कलाकार कौन से कौन से हैं? तो धीमान और बीतपाल हैं। इस शैली में ही चित्रित प्रमुख पोथियां कौन कौन सी हैं? तो प्रज्ञा पारमिता, साधनमाला और पंचशिखा। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत में सचित्र पुस्तकें सर्वप्रथम किस माध्यम पर बनी थी? तो आपको बताना है कि जो भारत में सचित्र यानी जिनके जिनमें चित्र भी बनाए गए ऐसी पुस्तकें सर्वप्रथम किस माध्यम पर बनाई गई थी? कपड़े पर, ताड़पत्रों पर, कागज पर या पर या फिर लकड़ी के पट्टों पर। तो सचित्र जो पुस्तकें हैं वो सर्वप्रथम बनाई गई थी ताड़पत्रों पर। ठीक है, किस पर? ताड़पत्रों पर। चलिए इसके बारे में बात करेंगे। तो सचित्र पोथियों को अच्छे ताड़पत्र पर या फिर कह सकते हैं पत्ते पर या फिर राजताल पर लिखा गया है, ये बात एक ही है। ठीक है, ताड़पत्र के पत्ते या फिर इसे ही राजताल कहा जाता है। तो ये जो सचित्र पोथियां हैं सबसे पहले ताड़पत्र पर बनाई गई हैं। ये ताड़पत्र जो होते थे वो कितने बड़े होते थे, कितने लंबे? तो यहाँ पर अगर बात करें तो ये तालपत्र जो होते थे लगभग दो इंच लंबे दो दशमलव पाँच इंच चौड़े हुआ करते थे। तो दो से ढाई इंच चौड़े हुआ करते थे। इस पर देवनागरी लिपि में, किस लिपि में? देवनागरी लिपि में सुंदर और कटे छपे कटे छापे के समान अक्षरों में ये पोथियाँ लिखी जाती थी। ठीक है, तो ये पोथियाँ किस लिपि में रहती थी? देवनागरी लिपि में रहती थी और कटे छापे के समान अक्षर होते थे, ये पोथियाँ उनमें लिखी जाती थी। ठीक है, उस वो उस तरह से लिखी जाती थी। ठीक है, और ये किस पर? ताड़पत्र पर होते थे ये जो सचित्र पोथियाँ थी, और ये दो इंच लंबी और ढाई इंच चौड़ी हुआ करती थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करेंगे। भारतीय लघु चित्रों की परंपरा किस काल से आरंभ हुई है? तो आपको बताना है कि जो भारतीय लघु चित्र की परंपरा है वह किस काल से आरंभ हुई है? प्राचीन काल से, आधुनिक काल से, पूर्व मध्य काल या फिर प्राकृत से, प्राग ऐतिहासिक काल से। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा पूर्व मध्य काल से। ठीक है, चलिए अब इसके बारे में जानेंगे। तो भारतीय लघु चित्रों की जो शुरुआत है वो कब हुई है? पूर्व मध्यकाल से हुई है। कब से? पूर्व मध्यकाल से हुई है।
प्रथम लघु चित्रों की जो शुरुआत है वो पाल शैली से हुई है। तो लघु चित्रों की जो शुरुआत है वो किससे हुई है? पाल शैली से हुई है। और मध्यकाल की कला को पोथियों की चित्रकला भी कहा जाता है, यानी जो पूर्व मध्यकाल की जो कला है उसको पोथियों की चित्रकला भी कहा जाता है। और जिसका समय जो है वो जो बात है, समय है 700 से लेकर 1600 ईस्वी है। ठीक है, तो यहाँ पर भारतीय लघु चित्रों की शुरुआत पूर्व मध्यकाल से हुई है। प्रथम लघु चित्रों की जो शुरुआत है वो पाल शैली में ही हुई है। और मध्यकाल की जो कला यानी पूर्व मध्यकाल की जो कला है ये पोथियों की चित्रकला इसको भी कहा इसको कहा जाता है। इसका जो समय है वह 700 ईस्वी से लेकर 1600 ईस्वी माना जाता है। चलिए, पूर्व मध्यकालीन प्राकृत कला की के चित्रों में लय और गति का पूर्ण अभाव है। चित्र लय एवं गति पूर्ण है। चित्रों में भावों का पूर्ण अभाव है या फिर चित्र उच्च कोटि के हैं। तो पूर्व मध्यकालीन कला के जो चित्र हैं उनमें भावों का पूर्ण अभाव है, यानी इसमें जो भाव हैं वो कम दिखाई देते हैं, इसमें पूर्ण अभाव है उनका। चलिए आगे बात करते हैं इसके बारे में। तो चित्रों में पूर्ण भावों का पूर्ण अभाव था, यानी चित्र जो थे वो उनमें पूर्ण अभाव था भावों का। और मानव मानव जो कृतियाँ थीं यानी मानवाकृतियाँ थीं ये रुई के गुच्छों के समान दिखाई गई और गुजरात की कठपुतलियों के समान प्रतीत होती हैं। और जो मानव आकृतियाँ इस पूर्व मध्यकालीन कला में बनाई गई हैं वो रुई के गुच्छों के समान दिखती है और गुजरात की जो कठपुतलियाँ होती हैं उसके समान प्रतीत होती हैं। और चेहरे जो होते थे वो सवा चश्मे के बनाए जाते थे। ये चीज़ आपको याद रखनी है कि जो पूर्व मध्यकालीन कला है उसमें जो चेहरे हैं वो कैसे होते थे, तो चेहरे सवा चश्मे के बनाए जाते थे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। पाल शैली के चित्र होते हैं, तो आपको बताना है जो पाल शैली के चित्र हैं वो क्या, क्या होते हैं। पोथियाँ होती हैं, दीवारों पर होते हैं, कैनवास पर होते हैं या फिर बोर्ड पर होते हैं। तो आपको पता है कि पाल शैली के जो चित्र हैं वो किस पर हुआ करते हैं? पोथियों में, यानी पोथियों में हुआ करते हैं। चलिए, तो पाल शैली के बने चित्र अधिकतर पोथियों पर प्राप्त हुए हैं। किस पर? पोथियों पर प्राप्त हुए हैं। इस शैली के प्रमुख कलाकार मैंने आपको बताया था अभी कि पाल शैली के प्रमुख कलाकार कौन-कौन से हैं, धीमान और बितपाल हैं। इन्होंने सर्वप्रथम लघु चित्रों की शुरुआत पाल शैली से हुई है, यानी सर्वप्रथम जो लघु चित्रों की शुरुआत हुई है वो किस शैली से हुई है? पाल शैली से हुई है। और जिसका आधार क्या है? ताड़पत्र था। यानी इन शैलियों का जो आधार था, यानी जिस पर ये बनाई जाती थी वो क्या थी? ताड़पत्र था। और उनकी जो लिपि थी वो देवनागरी थी। तो यहाँ से कई सारे क्वेश्चंस बनते हैं। पाल शैली के जो अधिकतर चित्र हैं वो किस पर? पोथियों पर प्राप्त हुए हैं। ठीक है, पाल शैली के प्रमुख कलाकार कौन से हैं? तो धीमान और बीतपाल हैं। सर्वप्रथम लघु चित्रों की शुरुआत भी पाल शैली में ही हुई। और अगर पाल शैली के चित्रों का आधार पूछा जाए या फिर पाल शैली के जो चित्र हैं वो किस पर बने थे, वो ताड़पत्र पर बने थे। और उनकी जो लिपि थी वो क्या थी? देवनागरी थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। प्राकृत चित्रकला में पाल शैली की मुख्य विषय वस्तु क्या है? बौद्ध धर्म, जैन धर्म, हिंदू या फिर मुगल। तो प्राकृत जो चित्रकला है उसमें पाल चित्र शैली की जो मुख्य विषय वस्तु है वो क्या है? बौद्ध धर्म है। ठीक है, क्या है? बौद्ध धर्म है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो प्राकृत चित्रकला में पाल चित्र शैली की मुख्य विषय विषय वस्तु बौद्ध धर्म है, ठीक है। पाल शैली में बौद्ध धर्म से संबंधित ग्रंथों का निर्माण हुआ है, जिसमें अगर हम बात करें तो कौन कौन से ऐसे ग्रंथ हैं जिस साधनमाला, पंचशिखा, गंधव्यूह और प्रज्ञा पारमिता, ठीक है। तो ये विशेष प्रसिद्ध हैं। अगर हम ये जो चित्र, ये जो ग्रंथ हैं ये किसके? पाल शैली के हैं। साधनमाला, पंचशिखा, गंधव्यूह, प्रज्ञा पारमिता, ये सारे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। बौद्ध ग्रंथ विनय पिटिका किस भाषा में लिखा गया या फिर विनय पिटक ये किस भाषा में लिखा गया है? हिंदी में, अपभ्रंश में, पाली में या फिर संस्कृत में? तो बौद्ध ग्रंथ जो विनय पिटक है वो लिखा गया है पाली भाषा में। किस भाषा में? पाली भाषा में लिखा गया है। बौद्ध ग्रंथ विनय पिटक पाली भाषा में लिखा गया और इसका जो रचना काल है यानी विनय पिटक का वो कितना है? चार सौ चार सौ ईसा से लेकर तीन सौ ईसा इसका जो समय है वो इसका रचना काल माना जाता है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, बौद्ध धर्म का मुख्य बड़ा मंदिर निम्नलिखित में से किस प्रांत में है? आपको बताना है कि जो बौद्ध धर्म है इसका जो मुख्य बड़ा मंदिर है वो इनमें से किस प्रांत है? उत्तर प्रदेश में, बिहार में, पंजाब में या फिर मध्य प्रदेश में? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा बिहार में। चलिए अब इसके बारे में थोड़ा जानते हैं। तो पाल वंश के जो शासक थे देवपाल, कौन थे? देवपाल। इन्होंने बिहार राज्य के यानी बिहार राज्य में बोधगया नामक स्थान पर बौद्ध धर्म का क्या महाबोधि मंदिर का निर्माण करवाया था। तो पाल वंश के जो शासक थे देवपाल, इन्होंने बिहार में, बिहार का जो बोध गया नामक स्थान है वहाँ पर बौद्ध धर्म का एक मंदिर महाबोधि मंदिर का निर्माण करवाया था, जो भारत में स्थित सबसे बड़ा एवं मुख्य मंदिर है बौद्ध धर्म का। तो ये चीज़ आप याद रखेंगे कि भारत में स्थित सबसे बड़ा एवं मुख्य मंदिर बौद्ध धर्म का कौन सा माना जाता है? महाबोधि मंदिर माना जाता है, और जिसका निर्माण देवपाल ने करवाया था और कहाँ पर? बिहार के बोध गया में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। भारत में लघु चित्रों की शुरुआत किसने की थी? तो राजपूतों ने, मुगलों ने, पाल ने या फिर मौर्यों ने? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा, अभी आपने देखा था कि लघु चित्रों की भारत में शुरुआत किसने की है? पाल शासकों ने की है। किसने? पाल शासकों ने। चलिए, भारत में लघु चित्रों की शुरुआत पाल शैली से मानी जाती है, ठीक है। लघु चित्र बनाने का उद्देश्य इसको सुविधा अनुसार एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए था। यानी जो लघु चित्र यानी छोटे चित्र का उद्देश्य ये था कि इन्हें एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाया जा सके। संभवतः जो मुस्लिम शासक शासकों से चित्रों को बचाने के लिए इस शैली के चित्र ताड़पत्र पर निर्मित किए गए थे। और हो सकता है कि संभव संभावना इस संभवता ये भी हो सकता है कि मुस्लिम शासकों से चित्रों को बचाने के लिए भी इस शैली के जो चित्र हैं यानी पाल शैली के चित्र हैं वो किस पर बनाए गए? ताड़पत्रों पर बनाए गए। और इन चित्रों की नाप क्या होती थी? तो दो इंच लंबे तथा ढाई इंच चौड़े हुआ करते थे। और जो मानवाकृतियाँ हैं वो कितनी? सवा चश्म की हुआ करती थी। चलिए पाल युगीन पांडुलिपि चित्र अधिकांशतः आधारित हैं। आपको बताना है कि पाल युगीन जो पांडुलिपि चित्र हैं वो किस पर आधारित हैं? हिंदुत्व पर, ब्राह्मण धर्म पर, शैव मत पर या फिर बौद्ध धर्म पर। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा बौद्ध धर्म पर। पाल चित्रकला किस प्रदेश की आपको बताना है? नेपाल की, उड़ीसा की, बिहार की या फिर बंगाल की। तो पाल चित्रकला जो है वो कहाँ की है? बंगाल की। आपने देखा पा, पाल शासक जो कहाँ के थे? बंगाल के थे। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे तो पाल पोथियाँ विशेष रूप से बंगाल में लिखी गई हैं। कहाँ पर लिखी गई हैं? बंगाल में लिखी गई हैं। उसके बाद यानी शीघ्र ही कहाँ पर? नेपाल और बिहार में भी इस शैली के केंद्र बन गए। परंतु नेपाल के चित्रों की जो मुखाकृतियाँ हैं उनमें अत्यधिक मंगोल प्रभाव आ गया है। यानी नेपाल के चित्र जो थे पाल पाल शैली के, उनमें क्या हुआ? मंगोल प्रभाव आ गया। ये नेपाल का अपना स्थानीय प्रभाव था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। जैन शैली को पश्चिम भारतीय शैली किस विद्वान ने कहा? तो आपको बताना है जो जैन शैली है उसको पश्चिम भारतीय शैली किस विद्वान ने कहा था। ये इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। राय कृष्णदास ने, ईवी हैवेल ने, आनंद कुमार स्वामी ने या फिर रविन्द्रनाथ टैगोर ने। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा आनंद कुमार स्वामी। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। कल्पसूत्र की सबसे उत्तम प्रति कहाँ की है? आपको बताना है जो कल्पसूत्र ग्रंथ है इसकी जो सबसे उत्तम प्रति है वो कहाँ पर है? अयोध्या में, जौनपुर में, गुजरात में या फिर इनमें से सभी। तो इसकी जो सबसे उत्तम प्रति है वो कहाँ पर है? जौनपुर में। चलिए इसके बारे में आप थोड़ा देखेंगे। तो कल्पसूत्र जो है वो जैन धर्म से संबंधित है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, जो कल्पसूत्र ग्रंथ है वो किस धर्म से संबंधित है? तो जैन धर्म से संबंधित है, जिसका सबसे पहले जो चित्रांकन है वो कहाँ पर किया गया? गुजरात में किया गया था। यानी कल्पसूत्र जो ग्रंथ है इसका सबसे पहले चित्रांकन कहाँ पर? गुजरात में किया गया। परंतु उत्तर प्रदेश के जौनपुर जिले में, उत्तर प्रदेश का जो जौनपुर जिला है यहाँ पर जो चित्रित चौथी प्रति है, यानी कल्पसूत्र की जो चौथी प्रति है वो सबसे उत्तम मानी जाती है। यानी उत्तर प्रदेश में जो, जो कल्पसूत्र की चौथी प्रति जो है वो चित्रित की गई थी और वो सबसे उत्तम मानी जाती है। जो वर्तमान समय में कहाँ पर है? बड़ौदा में सुरक्षित है। कहाँ पर? बड़ौदा में सुरक्षित है। इसका चित्रांकन जो है वो जैन कला शैली में हुआ है। किसमें हुआ है? जैन कला शैली में हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। गीत गोविंद और कल्पसूत्र किस धर्म की सचित्र रचना है? आपको बताना है जो गीत गोविंद और कल्पसूत्र है वे किस धर्म की सचित्र रचना है? तो बौद्ध धर्म की, जैन धर्म की, हिंदू धर्म की या फिर वैष्णव धर्म की। तो आप जानते हैं कि कल्पसूत्र किसकी? जैन धर्म की है। और गीत गोविंद भी किसकी है? जैन धर्म की। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर हो जाएगा जैन धर्म की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कागज पर चित्र बनने शुरू हुए थे। आपको बताना है कि कागज पर चित्र कब से बनने शुरू हुए थे? चौदहवीं शताब्दी में, तेरहवीं शताब्दी में, पंद्रहवीं शताब्दी में या फिर उन्नीसवीं शताब्दी में। तो कागज पर चित्र बनने शुरू हुए थे चौदहवीं शताब्दी में। चलिए, भारत में चित्रों का निर्माण सबसे पहले शिलाखंडों पर किया जाता। तो आप जानते हैं सबसे पहले चित्रों का निर्माण किस पर होता था? शिलाखंडों पर किया जाता था। लेकिन मध्यकाल में प्रचलित कला शैली में लघु चित्रों का जो निर्माण है वो कागज पर, ताड़पत्र पर और कपड़े आदि पर किया जाने लगा था। पर मध्यकाल आते आते लघु चित्रों का जो निर्माण है वो किस पर? कागज पर, ताड़पत्र पर और कपड़े आदि पर किया जाने लगा था। और कागज पर जो चित्र है वो चौदहवीं शताब्दी में बनना चालू हुए थे और जैन शैली में बनाए गए थे। किस शैली में बनाए गए थे? जैन शैली में बनाए गए थे। सबसे पहले लघु चित्रों की शुरुआत पाल शैली में ताड़पत्रों पर हुई है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, किस भारतीय चित्र शैली में मनुष्य के चेहरे पर तीन चौथाई भाग चित्रित किया गया है? पाल शैली में, गुलेर शैली में, बीकानेर शैली में या फिर जैन शैली में? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा जैन शैली में। यानी जैन शैली में जो मनुष्य के चेहरे का तीन चौथाई भाग चित्रित किया गया है। चलिए, सवा चश्म चेहरे, चेहरे से बाहर निकली हुई बड़ी आंखें इत्यादि किस कला से निर्मित की गई है? तो यहाँ पर बताना है जो सवा चश्म चेहरे और चेहरे से बाहर निकली हुई बड़ी बड़ी आंखें किस कला में निर्मित की गई हैं? पाल शैली में, राजपूत शैली में, जैन शैली में या किसी भी शैली में नहीं। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा जैन शैली में। ठीक है, चलिए, जैन शैली का जो समय है वो कब माना जाता है? सातवीं शताब्दी से लेकर बारहवीं शताब्दी तक माना जाता है। क्या जैन शैली का जो समय है इसको, इसका जो समय है वो सातवीं शताब्दी से लेकर बारहवीं शताब्दी तक माना जाता है। जैन जैन धर्म से प्रथम प्रमाण जो है वो सित्तनवासल की गुफा में पल्लव वंश के शासक महेंद्र वर्मन द्वारा निर्मित पांच जैन मूर्तियों से होता है। तो इस जो जैन धर्म के प्रथम प्रमाण हमें किससे? सित्तनवासल की गुफा से मिलते हैं, जो पल्लव शासक महेंद्र वर्मन द्वारा निर्मित कराई गई पांच जैन मूर्तियां थीं उनसे। इस शैली में चौदहवीं शताब्दी में पहली बार, यानी जो जैन शैली है इसमें चौदहवीं शताब्दी में पहली बार कब कागज पर चित्रांकन किया गया था। इस शैली में यानी जो जैन शैली इसमें सवा चश्म चेहरे बनाए गए थे और चेहरे से बाहर निकली हुई बड़ी बड़ी आंखें इसकी मुख्य विशेषता थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। खिलौने की तरह पशु पक्षियों का अलंकरण किस शैली में हुआ है? यानी खिलौने की तरह जो पशु पक्षी हैं उनका अलंकरण किस शैली में किया गया है? पहाड़ी शैली में, बाघ शैली में, अपभ्रंश शैली में या फिर मुगल शैली में? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा अपभ्रंश शैली में। चलिए, प्रकृति का आलेखन आलंकारिक रूप में हुआ है, यानी जो जैन अपभ्रंश शैली है इसमें प्रकृति का आलेखन जो है वो अलंकारिक रूप में किया गया और पशु पक्षी ऐसे लगते हैं मानो कपड़े के बने खिलौने हों, अतः प्रकृति की स्वाभाविक स्वाभाविकता नष्ट हो गई है। चलिए, जैन धर्म के अनेक तीर्थंकर किस सचित्र पोथी में चित्रित हैं? बसंत विलास में, चित्रकल्प ध्रुव में, कालकाचार्य कथा में या फिर उपयुक्त में से किसी में? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा कालकाचार्य कथा में। इसमें जो है जैन धर्म के जो अनेक तीर्थंकर हैं उनकी सचित्र पोथी चित्रित की गई है। चलिए, तो कालका राजपूत परंपरा की भांति जैन कला भी ऐसी प्राचीन परंपरा पर आधारित है जो राजपूत कलम में प्राप्त सर्वाधिक प्राचीन चित्रों में से एक शताब्दी पहले ही सिद्ध होती है। ताड़पत्र पर अंकित कल्पसूत्र और कालकाचार्य कथा के आधार पर निर्मित पार्श्वनाथ, नेमिनाथ और ऋषभनाथ तथा अन्य बीस तीर्थंकर कला महात्माओं के दृष्टांत चित्र जैन कला के सर्वाधिक प्राचीन उदाहरण। ये हो गए आज के टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस। I hope आपको आज की क्लास अच्छी लगी होगी। अगर आपको क्लास अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.